Very very good evening to all of you. तो simplex method में आज हम समझेंगे इक्वेशंस किस तरीके से बनाते हैं। लास्ट क्लासेस में, स्टार्टिंग में simplex method में मैंने आपको दो से तीन इक्वेशंस ऑलरेडी मैंने पहले बनाए हुए हैं, आपको समझाया हुआ है कि इक्वेशन कैसे बनाते हैं। लेकिन चलिए फिर से इसकी और प्रैक्टिस कर लेते हैं दो क्वेश्चन के साथ साथ में। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मैं टेन ईयर में से ये क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ, जिससे आपको एग्जैक्ट आइडिया लग जाए कि पेपर में क्वेश्चंस आ किस तरीके से रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन आपके पास में क्या कहता है जरा देखेंगे आप। क्वेश्चन आपके पास में, आप factory produce three different products A, B and C. The profit per unit of this product is three rupees, four rupees and six rupees. तो एक फैक्ट्री है, वो तीन प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रही है, उन प्रोडक्ट्स का नाम है A, B and C. A product के एक यूनिट को बेचने पर जो प्रॉफिट होता है वो तीन रुपए, और बी प्रोडक्ट के एक यूनिट को बेचने पर प्रॉफिट चार रुपए होता है, और सी प्रोडक्ट के एक यूनिट को बेचने पर छह रुपए का प्रॉफिट हो जाता है। अब भैया आपको भी पता है कि अगर ए प्रोडक्ट के एक यूनिट को बेचने पर तीन रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, तो अगर ए प्रोडक्ट पांच यूनिट बेच देंगे तो पंद्रह रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। मतलब कि क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा कि मेरा प्रॉफिट कितना यहां पर होगा। आगे क्या है, the products are proceeds in a three operation X, Y and Z. आपके जो है ये प्रोडक्ट जो है तीन ऑपरेशन से होकर निकलता है। अब अगर मान लीजिए मुझे बिस्किट बनाना है तो ऐसा तो है नहीं कि मैं खेत में से उसको तोड़ लूंगा, नहीं ना, उसका जो है अलग-अलग प्रोसेस होता है कि पहले हम उसके लिए, अ, वीट अरेंज करेंगे, फिर वीट को फिर हम जो है फ्लोर में डालेंगे, तो इस तरीके, इस, इस तरीके से प्रोसेस रहता है। तो ये प्रोडक्ट तीन प्रोसेस से जाते हैं, तीन ऑपरेशन होते हैं इसमें। उन ऑपरेशंस, उन स्टेजेस के नाम यहाँ पर रखे हुए हैं आपके X, Y and Z. Clear है। अब आपसे क्या कहता है आगे, Uh, the product are proceeds in a three operation like X, Y and Z. The time in hours required in each operation for the each unit are given below. इसका मतलब ये हुआ कि अगर, uh, एक, uh, ऑपरेशन से होके निकलने में एक यूनिट को कितना टाइम लग जाता है, तो एक यूनिट अगर एक्स ऑपरेशन ये स्टेजेस हैं कि भैया फर्स्ट स्टेज से निकलेगा, फिर सेकंड स्टेज में चला जाएगा, थर्ड स्टेज चला जाएगा, इस तरीके से। तो एक यूनिट के ए प्रोडक्ट की अगर मैं बात करूं तो वो अपने फर्स्ट स्टेज पर ही आप ऑपरेशन एक्स में ही वो फोर आवर का टाइम ले लेता है उसका एक यूनिट, और ऑपरेशन वाई में सेकंड स्टेज पे वो पांच, अ, एक प्रोडक्ट वो फाइव आवर्स ले लेता है, एंड थर्ड ऑपरेशन में वो वन आवर्स ले लेता है। तो किस किस ऑपरेशंस में किस किस स्टेप्स में कितना कितना टाइम कंज्यूम कर लेता है। इसी तरीके से बी प्रोडक्ट का है, इसी तरीके से सी प्रोडक्ट का है। आगे the factory has three machine for operation X Two machine for operation Y, मतलब कि एक्स ऑपरेशन के लिए मेरे पास कितनी मशीन रखी हुई है, स्टेज वन को कंप्लीट करने के लिए कितनी मशीन है मेरे पास में, स्टेज वन के लिए मेरे पास में तीन मशीन है और दो मशीन स्टेज वाई के लिए एंड ऑपरेशन थ्री के लिए मेरे पास में, जेड ऑपरेशन के लिए मेरे पास में ओनली वन मशीन है। The factory workers twenty five days in a month, जब फैक्ट्री वर्क्स, वो फैक्ट्री एक महीने में पांच दिन काम करता है, बाकी दिन छुट्टियां रहती है संडे वगैरह, पांच दिन काम चलता है उसमें। At the rate of the sixteen hour a day in a two shift, और उस फैक्ट्री में दो शिफ्ट में काम होता है और कुल मिलाकर के दो शिफ्ट छोड़िए सोलह घंटे की, हर वो फैक्ट्री ऐसी फैक्ट्री है जिसमें महीने में पच्चीस दिन काम होता है और हर दिन सोलह घंटे काम होता है, दो शिफ्ट में होता है, sixteen hour shift. The effective working of the all process is only eighty percent due to the power cuts और the breakdown of machine. अब सोलह घंटे कह तो रहा है, लेकिन पूरा सोलह घंटे मशीन नहीं चलती है, कुछ लाइट जाने की वजह से, मशीन के प्रोसेस की वजह से अस्सी परसेंट ही इस टाइम का वो यूटिलाइज हो पाता है प्रोडक्शन में। क्लियर है, एट्टी परसेंट। अब formulate the problems of the mathematically, अब मैं formulate the problems of mathematically मतलब क्या, आपको इनइक्वेशंस डेवलप करना है। इनइक्वेशंस कैसे डेवलप करेंगे? सबसे पहले आप linear programming में आपको पता है कि जिन प्रोडक्ट्स की बात होती है उनकी क्वांटिटी ही हमें नहीं पता होती, तो उनकी क्वांटिटी को ही हम लेट करते हैं ऑलवेज। क्लियर है? लेट द यूनिट्स ऑफ, आप यहाँ पे कर सकते हैं, सॉल्यूशन की बात कर रहा हूं मैं, हम्म ठीक है। आपने इक्वेशन बना लिया तो आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आज इसके थ्योरी क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप देखते हैं कि टेन ईयर में भी आप देखते हैं कि दो क्वेश्चंस आपके तीन तरीके की चीजें ही आती हैं आपके पास में। एक तो एक तो आपके पास में linear programming से ग्राफिकल मेथड आ जाता है, कई बार ए पार्ट बी पार्ट में ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करो, वो ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। दूसरा हमारे पास में आ, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जिसको हमें फिर इन इक्वेशन में बना करके फिर हमें जो है सिंप्लेक्स टेबल के थ्रू जाना पड़ता है और वहां पर हमें मैक्सिमाइज करना है, simplex method कहते हैं। वो मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं, बस इसको मैं इक्वेशन में कन्वर्ट करना सिखा रहा हूं। तीसरा टेबल बना हुआ आ जाता है आपके एग्जाम में और वहां से कुछ क्वेश्चंस, कुछ थ्योरी क्वेश्चंस आपसे पूछता है, आपको उसका आंसर करना होता है, वो भी मैं आज की क्लास में आपसे डिस्कस करूंगा। इसके बाद कल एक लास्ट क्लास रहेगी, देन हम हमारे पास में linear programming का टॉपिक हम फिनिश कर लेंगे। ठीक है, चलिए पहले इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। तो आपके इसकी क्वांटिटीज नहीं पता कि प्रोडक्ट ए में कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस कर रहा हूं, तो यहां पे आप कह सकते हैं let the total number of units of product X, let the total number of units of product A is x one, ठीक है। इसी तरीके से आप let the total number of units of product B is x2 and let the total number of units of product units of product C is x3। First हो तो ये मैंने क्वांटिटी लेट कर लिया कि मेरे पास में कितनी क्वांटिटी है ए प्रोडक्ट की। अब आप देखेंगे मेरे पास में बच्चे ए प्रोडक्ट की क्वांटिटी अगर मेरे पास में ये आवर्स हैं, कितने आवर लगते हैं। अगर मैं एक्स वन क्वांटिटी प्रोड्यूस कर रहा हूं प्रोडक्ट ए की, तो सबसे पहले आप देखिएगा कि एक्स में एक, एक यूनिट चार घंटे ले लेता है एक्स, अ, ऑपरेशन में। तो अगर मेरे पास में इसकी कितनी, अ, दो अगर मैं यूनिट इसका प्रोड्यूस कर रहा हूं ए का, तो फिर मेरे पास में ए से कितना लग जाएगा, एक्स में आठ घंटे लग जाएंगे। एक यूनिट चार घंटे लेता है तो दो यूनिट आठ घंटे लेगा। और वाई में कितना टाइम ले लेगा ये, वाई में ये एक पांच लेता है तो दो यूनिट हमारा दस घंटे ले लेगा। और जेड प्रोसेस में कितना टाइम ले लेगा, अगर एक मेरे पास में एक घंटा लेता है तो फिर मेरे पास में दो यूनिट है तो मेरे पास में वो दो घंटे ले लेगा। मेरी बात समझे? तो इसी तरीके से बच्चे यहां पर मैं ये कह रहा हूं आपसे कि मेरे पास में मैंने इसको फोर एक्स मान लिया, ठीक है ना। तो मेरे पास में फोर एक्स तो इसको ए प्रोडक्ट को लग जाएगा, फोर एक्स वन यूनिट, बात समझे? तो फोर एक्स वन मतलब क्या है आपके पास में एक यूनिट में फोर आवर्स लग रहे हैं प्रोडक्ट ए को प्रोसेस ए में, ठीक है। तो आपके एक्स वन यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हो आप ए प्रोडक्ट का, तो कितने आवर्स लग जाएंगे आपके पास में ऑपरेशन ए में, तो फोर इंटू एक्स वन। ये चीज आपको समझ में आई या नहीं आई? क्लियर है? इसी तरीके से ए प्रोडक्ट की बात मैं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं अब यहां पर बी प्रोडक्ट को आपके पास में एक्स ऑपरेशन में कितना टाइम लगेगा बी प्रोडक्ट को। तो बी की, बी की यूनिट्स क्या है, एक्स टू, तो ये वन है तो ये एक्स टू लग जाएगा, और इसके पास में सिक्स और आपके पास में ये एक्स थ्री। क्लियर है? तो ऑपरेशन ए टोटल कितना टाइम कंज्यूम करता है तीनों प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने में ऑपरेशन ए में। तो आपके पास में ए प्रोडक्ट में इतना टाइम, प्रोडक्ट बी में इतना टाइम और प्रोडक्ट सी में इतना टाइम लगता है। क्लियर है? तो मैं ऐड कर देता हूं, टोटल टाइम लग जाता है। क्लियर है ऑपरेशन ए के अंदर। अब यहां पर क्या कहता है कि the factory has a three machine for the operation X. तो ऑपरेशन एक्स में तीन मशीन्स हैं और हर मशीन पच्चीस दिन चलती है। तो इसलिए मैं लिख सकता हूं कि ऑपरेशन एक्स की मैं बात कर रहा हूं कि हर तीन मशीन है, हर मशीन पच्चीस दिन तक चलती है, या फिर आप ये कह सकते हो कि यहां पर सोलह घंटे काम चलता है। ठीक है, ऐसे करते हैं, तीन मशीन है, पच्चीस दिन तक मशीन चलता है, क्लियर है, और हर मशीन सोलह घंटे चलता है। तो टोटल कितने नंबर ऑफ आवर्स मैंने यहाँ पर एक्स वन में मशीन का यूज किया, एक्स ऑपरेशन में कितने नंबर ऑफ आवर्स मैंने यूज किए। तीन मशीन है और तीन तीन मशीन ये कितने दिन तक चलते हैं, पच्चीस दिन तक चलते हैं। तो टोटल इतने मशीन ने काम किया, पचहत्तर मशीन ने, और ईच आपके पास में डेली बेसिस पर ये सिक्सटीन आवर्स काम करते हैं, तो इतना। बट आपका एफिशिएंसी रेट क्या हुआ, पूरा थोड़ी सोलह घंटे यूटिलाइज होते हैं, जीरो पॉइंट अस्सी परसेंट है ना, तो जीरो पॉइंट एट दिस वन। तो ये आपके पास में मैक्सिमाइज करना है ना, मैं यहाँ पर प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, तो मेरे पास पे टोटल इससे ये सारा का सारा टाइम इससे लेस होना चाहिए मेरे पास पे। क्लियर है जी, लेस देन इक्वल्स टू। इसी तरीके से आप सॉल्व करेंगे, क्या आएगा यहाँ पर मेरे पास में, आ, बस अब इक्वेशन में ऑलवेज ऐसा होगा, this one and this one, और वही ये तो three into twenty five, sorry machines कितनी है इस पे, टू मशीन्स है, है ना, Y and only one machine, two machines for the operation Y, two, बस सब कुछ भी बाकी सेम रहेगा, into sixteen into zero point eight. Clear है जी। और इसी तरीके से थर्ड वन के लिए हम क्या करेंगे, X one plus two X two plus three X three less than, और इसके पास एक मशीन है, twenty five into sixteen into zero point eight. Equation बनाना सीख लीजिए आप, ठीक है, क्लियर है। इक्वेशन आपका सही से बना हुआ होना चाहिए। आप सॉल्व करेंगे इसको, ये आप अपने कैलकुलेटर से यूज करके आप इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके पास में इक्वेशन आ गया। अब आपके पास में इन इक्वेशंस आप यहाँ पर ले सकते हैं, X one, X two and X three is greater than equals to zero, this ये आपका इन इक्वेशन आ गया। अब यहाँ से आपको इसको इक्वेशंस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, स्लैक वेरिएबल लेकर के, और वहां से सिंप्लेक्स टेबल कैसे बनाते हैं, ऑलरेडी इसके ऊपर डिस्कशन हमारा हो चुका है। अगर आप पिछली क्लासेस को देखेंगे सिंप्लेक्स इसके तो देखिएगा, ये मैंने आपको बताया था ना तीन वेरिएबल वाले आपके पास में, यहाँ पे ये क्वेश्चंस देखिए, ये सारे सॉल्यूशंस का हो चुका है ना हमारा, डन, समझ में आपको आ गया। अब मैं बात करता हूं इस इक्वेशंस की। हाँ, एक्स वाई जेड आप ले सकते हो, मैंने जेड इसलिए नहीं ले लिया क्योंकि है ना मेरे पास में ऑब्जेक्टिव फंक्शन में भी जेड यूज होता है, फिर जेड जेड कंफ्यूजन क्रिएट कर देगा। स्मॉल जेड आप कुछ इस तरीके से आप डिफरेंट आप कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ जी, a company manufacturers the three models of car, there are uh, uh, Backlog of order with the company model A requires 60, 180 workers day in three production process, first, second and third. Production process कौन सा है? फर्स्ट है, सेकंड है एंड थर्ड है, ठीक है। और उसके बाद मेरे पास में तीन मॉडल है, ए मॉडल है, बी मॉडल है एंड सी मॉडल है। क्लियर है? Model A requires 60, 100 and 80 work worker day in a three production. तो ए को रिक्वायरमेंट कितना है? 60, 100 एंड 80, ठीक है। और बी को 100, 240 एंड 100, और सी के लिए 200, 360, 160। क्लियर है बच्चे? अच्छा, जेड फंक्शन के लिए कह रहे थे ना आप, जेड फंक्शन कर देता हूँ मिनिमाइज, रुको। हाँ, जेड फंक्शन रह गया था पीछे। देखो बच्चे, यहां पर देखो जेड फंक्शन इसमें निकालना था ना मैं, किसमें, इसमें Z function equals to profit maximise कर रहे हैं तो बच्चे प्रॉफिट क्या होता है आप देखिएगा, एक पे प्रॉफिट कितना हो रहा है आपका 3, एक पे प्रॉफिट हो रहा है 3, और कितनी क्वांटिटी है एक्स वन क्वांटिटी, तो इस पे इतना प्रॉफिट हो जाएगा। फिर उसके बाद चार एक्स टू और उसके बाद आपके पास में six x three, this way. Clear है जी? चलिए मैं आप क्वेश्चन की किसकी बात कर रहा हूं, मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। और आगे क्या कहता है ये, the respectively in the three production process, the number of the worker employed in a three production process are, uh, 15, 13 and 15 respectively, and the average worker in, uh, is on the job for the 200 working days in a year. The, uh, expected profit the per car, uh, three models like, uh, number of units model A, आप ये अपलोड कर लीजिए यहाँ पे। चलिए सॉल्यूशन करते हैं अब इसका। आपके पास में number of units of model A X one, number of units of model B X two and number of units of model C X three. Clear है जी? और इसको आप सॉल्व इसी तरीके से ही करते हैं ऑलवेज। क्या कि आपके पास में ऑपरेशन फर्स्ट में 60 आपके पास में क्या लेता है, ये रिक्वायर्स ऑफ वर्कर 60 वर्कर है और मेरे पास में एक यूनिट के लिए, ये एक यूनिट की रिक्वायरमेंट है। Model A require sixty hundred and eighty worker day in a three production process, ठीक है ना, एक दिन में। तो आइए, तो मेरे पास में sixty X one plus hundred X two plus two hundred X three and less than equals to, और यहाँ पर मेरे पास में कितने वर्कर हैं, पंद्रह वर्कर हैं, फिफ्टीन वर्कर हैं, और कितने दिन काम करेंगे सारे के सारे, ये दो सौ दिन काम करेंगे, दिस वन। और इसी तरीके से हंड्रेड, ये क्लियर है आपको, X one plus two forty है, हाँ जी two forty X two plus three sixty and X three, और इस, कितने मेरे पास वर्कर्स दे रहे हैं इसके लिए, थर्टी, तो थर्टी इंटू टू हंड्रेड, और यहाँ पर देखेंगे आप eighty X one plus hundred X two plus one sixty X three less than, और आपके पास में क्या होगा, आ, कितने वर्कर यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं, फिफ्टीन, तो fifteen into two hundred workers. Clear है? तो आप यहाँ पर जो है इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को आगे आप सॉल्व कर सकते हो। मिनिमाइज के लिए कल होगा आपका एक क्वेश्चन मिनिमाइज का, क्योंकि इसलिए मैंने कहा था ना कल खत्म होगा, ऑलमोस्ट आज सारा खत्म हो जाएगा। मिनिमाइज के बारे में बात बतानी जो कि मैं कल बता दूंगा आपको, इसलिए आपके पास में सिंप्लेक्स आपका linear programming. अब आप पैनिक बिल्कुल भी नहीं होंगे बच्चे कि सर आ, ऐसे क्वेश्चंस में अगर हमसे गलत हो गया तो क्या होगा, आप सारे नंबर खत्म हो जाएंगे। नहीं बच्चे, पेपर में आपके पास में जब क्वेश्चन होगा ना तो हर एक क्वेश्चन का आपके पास में उसका चॉइस भी होगा। लाइक अगर आपके पास में linear programming से क्वेश्चन आया है तो पार्ट ए में एक सवाल पूछा है तो पार्ट ए का एक चॉइस और होगा जिसमें आप श्योर हो ये आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे तरीके से आप अटेम्प्ट कर सकते हो, ज्यादा पॉसिबिलिटी आपकी करेक्शन की है, आप उसको अटेम्प्ट कर लेना। और हमेशा ऐसा मिलेगा, अगर एक डिफिकल्ट मिल गया तो इसके ऑप्शंस में आसान डाल देगा, आपका इजी डाल देगा। तो आपको इसलिए मैं सब कुछ करवा रहा हूं। मेरा तो दो दिन में ही खत्म कर देता मैं linear programming, एक ग्राफिकल मेथड बता देता आपको और एक मैं टेबल बता देता, खत्म कर देता। लेकिन मैं आपको थ्योरी क्वेश्चन क्यों करवा रहा हूं आज, इसलिए करवा रहा हूं कि अगर आपसे इक्वेशंस नहीं बन पाए तो आपके ऑप्शंस में थ्योरी वाला सेक्शन रहेगा, वो हर बच्चा कर लेता है। अगर आपको इक्वेशन बना बनाया दे दिया तो आप सिंप्लेक्स टेबल से चलोगे तो वहां पर टीचर मार्क्स दे देते हैं, अच्छे से फुल मार्क्स मिल जाता है। तो इसलिए सिंप्लेक्स टेबल भी जरूरी है। ये समझ में आपको आ गया। अब यहां पर आपके पास में पिछहत्तर जेड इक्वल्स टू पिछहत्तर सौ एक्स वन प्लस पंद्रह हजार एक्स टू प्लस तीस हजार एक्स थ्री। क्लियर है जी, जेड फंक्शन हो गया and X one X two and X three is less than equals to zero. हाँ जी बच्चे, तो आपको हर चीज लिए सिखाया जा रहा है, क्लियर है, ताकि आपके पास में इतने ऑप्शंस रहेंगे कि आप एक तो जो इजी आपको रहेगा उसको आप अटेम्प्ट करोगे। तो पेपर में जो सबसे आसान आसान चीजें रहेंगी आप उसको अटेम्प्ट करके आ जाना है, बात समझे। और वैसे भी इस सलाह देने वाली जो बा-, बात नहीं है, आप वैसे भी आसानी करोगे, मुझे पता है। चलिए जी थ्योरी पर आ जाते हैं। हाँ, एग्जाम्स में आप थ्योरी को बड़े ध्यान से समझेंगे। खैर मैंने इतने प्यार से थ्योरी के आंसर्स को भी मैंने खुद ही पहले लिख दिया है ताकि आपके पास में जब ये नोट्स जाएँ तो आपके लिए चीजें क्या काफी आसान रह जाएँ। आप एक वन थ्योरी में रीड कर लो, एग्जाम से पांच मिनट पहले भी थ्योरी को पढ़ लोगे, इसमें से क्वेश्चन आपका हो जाएगा, इसलिए उसके आंसर मैंने डाल दिए हैं। भैया ये तो है क्वेश्चन आपका, एग्जाम्स में ये बना हुआ आएगा, थ्योरी जो क्वेश्चन होता है एक सिंप्लेक्स टेबल बना हुआ आएगा, ठीक है जी। डुअल मेथड आपका जो है मिनिमाइज में यूज होगा बेटा। हाँ जी, अब आप देखिए यहां पर, यहां पर आप देखिएगा सबसे पहले आपके पास में क्या है, आपके पास में एग्जाम्स के अंदर इस तरीके का एक टेबल आपका बना हुआ आएगा। यहां पर आपको जो है कुछ क्वेश्चंस आपके थ्योरी के आपसे क्वेश्चंस पूछ लेंगे। जैसे क्वेश्चंस आपसे कुछ ऐसे पूछ सकते हैं, answer the following question with the reason कि does the table above gives a optimum, optimal solution, ऐसे सवाल पूछेंगे। Are there more than one optimal solution, कुछ ऐसे क्वेश्चंस पूछेंगे टेबल से। Uh, is this solution, uh, degenerate, is this solution feasible? तो if, uh, S one is the slack in a machine A in hours a week and S two the machine B in hours week, which this machine is the use to the full capacity when the producing according to this solution. ऐसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, मैंने इसलिए आंसर्स भी नीचे इसके दे दिए हैं आपको, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। चलिए मैं आपको पहले समझा देता हूं कि आपको पहला काम क्या करना है। फर्स्ट स्टेप, इसमें एक चीज आपको अपनी तरफ से अब इस टेबल को फुलफिल करना है, क्या कि यहां से आपको जेड जे टेक आपको बनाना पड़ेगा, दिस वन। और जेड जे कैसे बनता है आप जानते हैं। जेड जे के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, जेड जे के लिए आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 24, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 0, ऐड करेंगे तो 24 ही रहेगा, ठीक है। आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे 4, यहाँ 0, तो ये आपका 4 होगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे आप तो आपके पास में 4 और ये 0, तो ये फो-, ये भी 4 ही रहेगा। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे जीरो तो आपका जीरो रहा। तो आप जेड जे आप निकाल सकते हैं। कैसे जेड जे निकलता है, ऑलरेडी पुरानी बात हो चुकी है। अब आपको एक चीज और कर लेनी है, क्या आपको C J minus Z J ये चीज करनी है। अब आप कैसे करेंगे, ये तो आपका पहला डैश रहता है, यहां से तीन में से आपके पास में आ, तीन में से आपके पास में चार गया तो क्या आया, माइनस का एक आया। ठीक है जी, क्या आया आपका, माइनस का एक आया। अब चार में से चार गया, जीरो आया, और जीरो में से आपका चार गया, माइनस चार आया, और जीरो में जीरो गया, जीरो आया। तो अब आप यहां पर इस चीज को देखिएगा, ये आपको दो चीजें एक्स्ट्रा अपनी तरफ से कर लेनी है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे? एक बात आप और समझ लीजिएगा, आपको याद होगा, आप कोई बच्चा मुझे जरा कमेंट करके ये बताएगा कि यहां पर एक चीज पहले देख लीजिए, मैं कुछ बताना चाह रहा हूं कि सबसे पहले आप मुझे बताइएगा कि जब भी आप टेबल बनाते थे तो ये कहां से लाते थे आप, इस चीज को कहां से लाते थे, ये ये और ये तो खैर ये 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 था क्या आपके पास में, सी वन क्या था ये आपके पास, सी जे सॉरी, ठीक है, सी जे क्या था, ये कहां से आते थे, कमेंट करके बताओगे आप? ये फोर थ्री फोर कहां से, ऑब्जेक्टिव फंक्शन के कोफिशिएंट होते थे, है ना, ऑब्जेक्टिव फंक्शन में, ऑब्जेक्टिव फंक्शन से, ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल सही। तो इसका मतलब क्या है कि मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होगा, ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होगा, आपको पता लगा कि three x one plus four x two, यही था ना हमारा। तो कई बार सवाल ऐसे भी आ जाएगा कि भैया इसका ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, तो आप बना सकते हो, बस ऐसे ऐसे करके आपको सॉल्यूशन करना है, तो ये सबसे आसान रहेगा आपके लिए। खैर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछता है वो देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि does the table above the gives an optimal solution. तो हाँ भैया, ये ऑप्टिमल सॉल्यूशन कब पॉसिबल है, जब आपका C J minus every element of C J minus Z J is zero और नेगेटिव। क्लियर है, जब आपके सी जे और जेड जे का सारे एलिमेंट या तो जीरो या फिर नेगेटिव हो, तो आपके पास में ऑप्टिमल सॉल्यूशन पर आप होते हैं। तो रीजन के साथ आंसर करना, रीजन कैसे देना मैंने लिखा है इसलिए। क्या, since all the elements of the C J minus Z J are the negative और जीरो, सॉल्यूशन इज ऑप्टिमम। मेरी बात समझे, क्लियर है। Second, are there more than one optimal solution. तो इसमें कह रहा है कि क्या आपके पास में एक से ज्यादा इसका सॉल्यूशन होगा। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे बच्चे, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि क्या इसमें एक से ज्यादा आपका सॉल्यूशन होगा। देखिएगा, आपसे क्या पूछ रहा है इसमें एक से ज्यादा सॉल्यूशन होगा, तो आप हमेशा देखेंगे आप यहां पर इस केस के लिए second solution, number of solutions के लिए आप एक काम करेंगे, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस के लिए आपके पास में यहां पर आ, क्या क्या चीजें हैं, x one, x two, S one and S two, ठीक है। और यहां पर क्या है, x two and S two. जो चीज यहां पर है और जो चीज वहां पर है आपके पास में, दोनों चीजें उसको आप एक बार एलिमिनेट कर दो। क्या चीजें हैं जो इससे आपके पास में बेसिक वेरिएबल को छोड़ के यहां पर क्या है, एक्स टू तो बेसिक वेरिएबल में है ही, एस टू भी बेसिक वेरिएबल में है। तो मैं कह रहा हूं कि आपका जो बेसिक वेरिएबल कैंसिल कर दो यहां से, ऐसे आंसर देने के लिए आप पेपर मत करना कैंसिल, आपको बस बताने के लिए कर रहा हूं। और एस टू क्या बच गया आपके पास में, x one and S one. तो एक्स वन आपके पास में और एस वन, एक्स वन की वैल्यू क्या है माइनस वन और एस वन की वैल्यू क्या आपके माइनस फोर। ये अगर जीरो होंगे ना तभी मोर देन वन सॉल्यूशन निकल करके आएगा। क्लियर है? अगर ये जीरो नहीं है तो ये मोर देन वन सॉल्यूशन इसका नहीं आएगा। तो इस केस में कभी भी नंबर ऑफ सॉल्यूशन आपसे पूछ ले तो आप बेसिक वेरिएबल को और आपके पास में सी जे के अंदर जो आपके पास में है वो कैंसिल कर दो, जो रेस्ट ऑफ बच जाएंगे उसका C J minus Z J का आपके पास में जीरो है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास में क्या बचा, आपके पास में यहां पर एक ये बचा और आपके पास में एक ये बचा। तो ये देखो आप, क्या ये जीरो है? आप ये देखो क्या ये जीरो है? अगर आपके पास में ये जीरो नहीं है तो इसका एक ही सॉल्यूशन आएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? तो कोई बात नहीं, आप घबराएं बिल्कुल भी नहीं, मैंने लिख दिया इस बात को। क्या are there the more than the one optimal solution, क्या कह रहा है? एक्स वन देखिएगा सबसे पहले, x one and S one is the non basic variable, ठीक है। ये बेसिक वेरिएबल कौन से थे हमारे पास में, बेसिक वेरिएबल कौन से थे? एक्स टू बेसिक वेरिएबल कौन से, x two and S two, और आपके पास में एक्स वन और आपके पास में एस वन, ये नॉन बेसिक वेरिएबल हो गए ना। तो ये वही बात कह रहा है कि x one and S one is a non basic variable, C J minus Z J equals to zero more than one optimal solution के लिए ये जीरो होना चाहिए। अब यहां पर कह रहा है नो नॉन बेसिक वेरिएबल, को जो बेसिक वेरिएबल है is C J minus Z J equals to zero, तो more than one optimum solution is not possible. बात समझे, क्लियर है? चलिए थर्ड क्वेश्चन क्या पूछता है, in this solution is degenerate, क्या ये सॉल्यूशन आपके पास में डिजनरेट है? देखिए बच्चे, डिजनरेट सॉल्यूशन आपके पास में जब होता है, डिजनरेट सॉल्यूशन आपके पास में जब होता है कि जब आपके पास में, खैर यहां पर आपके पास में x2, बात समझिएगा, x2 की वैल्यू क्या आपके पास में सिक्स। क्लियर है? एक्स टू की वैल्यू क्या सिक्स। सॉल्यूशन देखेंगे ना, लास्ट में हम अपने जो मैक्सिमाइज करते थे तो वहां पर हम अपने सॉल्यूशन जाते थे ना कि मेरे पास में जो मैंने लेट करा है उसका सॉल्यूशन में कुछ तो आंसर आना चाहिए। तो इसी तरीके से यहाँ पर मेरे पास में सिक्स इसका आंसर है। देखिए क्वेश्चन क्या है, in this solution degenerate since of the basic variable has solution zero, तो सॉल्यूशन डजंट डिजनरेट। तो आपसे ये वही बात कह रहा है कि अगर बेसिक वेरिएबल का वैल्यू अगर जीरो नहीं आया आपके पास है, बेसिक वेरिएबल का सॉल्यूशन आपका जीरो नहीं है, तो फिर वो जो है डिजनरेट नहीं होगा। डिजनरेट जब होता है जब बेसिक वेरिएबल हमारे पास में क्या आ जाए, उसके, उसका आंसर जब हमारे पास में जीरो आ जाए। क्लियर है, समझ में आया आपको? अब in this solution is the feasible, बच्चे जो ऑप्टिमम सॉल्यूशन होता है वो फेसिबल भी रहता है। क्लियर है, जो ऑप्टिमम सॉल्यूशन होगा वो feasible, yes optimum solution is always feasible. अब A part, if S one is the slack in a machine A in hour and S two in a machine B in hour which the, देखिए अब एस वन स्लैक की बात कर रहा है जो कि मशीन ए को रिप्रेजेंट करता है। लाइक, uh, आप देखेंगे एस वन ये क्या कह रहा है आपके पास में एस वन मशीन ए को रिप्रेजेंट कर रहा है और आगे ये खुद कहता है कि एस टू मशीन बी को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लियर है जी? अब मशीन ए आपके पास में एस वन आपके पास में और एस टू आपके machine B, zero machine one utilize and two at the full capacity. इसका क्या मतलब है? जीरो और टू का क्या मतलब है जरा देखिएगा। बात किसकी कर रहे हैं हम? एस वन एंड एस टू की बात कर रहे हैं ए एंड बी में। देखिएगा यहां पर एस टू की सॉल्यूशन क्या आया? टू, तो यहां पर बेसिकली एस टू की जो है रिजल्ट टू है। बट आपका बात करूं मैं एस वन की, तो इसमें तो एस वन है ही नहीं ना, और जो आपका एस वन नहीं है तो उसका मतलब जो वेरिएबल इस पे है नहीं उसकी वैल्यू क्या है आपकी जीरो है, और जो जीरो यूज जीरो बच जाता है ना वो फुल यूटिलाइज होता है। वो कौन होता है? वो फुल यूटिलाइज होता है आपके पास में। क्लियर है जी? जो जीरो होगा, तो इसीलिए यहां पर आपके पास में एस वन जीरो है तो ये पूरी यूटिलाइज हो रहा है, बट एस टू अभी ये दो अभी आवर्स इसके और बचे हुए हैं। Next, a customer would like to have a one unit of X1 and willing to pay in excess to the normal price in order to get it. How much should the price is the increase to ensure the no reduction in the profit? कह रहा है कि भैया एक जो कंज्यूमर है वो X1 प्रोडक्ट के लिए वो नॉर्मल प्राइस से ज्यादा पे करने के लिए रेडी है, X1 के एक एक्स्ट्रा यूनिट के लिए जो उसकी प्राइस है उससे ज्यादा पे करने के लिए तैयार है। अब भैया बताओ जब प्राइस ज्यादा पे करने के लिए तैयार है तो मेरा प्रॉफिट तो बढ़ेगा, जितने का मेरा सामान है अगर उससे ज्यादा आप पे करने के लिए तैयार हो जाएंगे तो मेरा प्रॉफिट तो बढ़ेगा। एक कंडीशन डाल दी कि प्रॉफिट नहीं बढ़ना चाहिए, तो फिर इसका तो एक ही सॉल्यूशन है, क्या करना पड़ेगा मुझे उसके प्राइस को, जब वो प्राइस मुझे उसकी कमोडिटी के बढ़ाने पड़ेंगे, है ना, तो कितना प्राइस मुझे इसका इंक्रीज करना पड़ेगा। तो यहां पर आप देखेंगे अब करंट सॉल्यूशन में S1 आपके पास में क्या है, x1 आपका जीरो है क्योंकि x1 तो आपके पास में है ही नहीं, और x2 क्या आपके पास है सिक्स है। तो आप C J minus Z J corresponding to the X one is the minus one. अगर आप देखेंगे, बात x1 की कर रहे हैं, हाँ जी x1 की, तो x1 में अगर आप देखेंगे, यहां पर देखेंगे आप x1 में ये, तो ये क्या आपके पास में x1 में माइनस वन है, तो माइनस वन का मतलब कि यहां पर आपका लॉस हो रहा है। तो प्राइस को अगर आप जो है एक बढ़ा देंगे, एक रुपए से बढ़ा देंगे, तो आपका नो प्रॉफिट नो लॉस पर आप आ जाएंगे। तो ये इसी तरीके से, तो current solution x1 is a 0 and x2 is a 6. The corresponding to the x1 is the minus 1, indicating the loss of the 1 rupees. Addition unit of x1 is produced, profit to be contained, price must be increased by 1 rupees. Clear है जी? अब how many units of the two products x1 and x2 are being produced according to the solution and what is the, uh, total profit? अब सवाल आपके पास में ये है कि टोटल प्रॉफिट मैक्सिमाइज होने के लिए मुझे x1 और x2 की कितनी यूनिट प्रोड्यूस करनी चाहिए। आपने देखा नहीं है कि मुझे कितनी यूनिट प्रोड्यूस करनी चाहिए, क्या होता था हमारे पास में, देखो ये क्या बताता था मुझे, ये मैं x1 और x2 जो वेरिएबल मैं लेट करता था वो बेसिकली होता क्या था, वो नंबर ऑफ यूनिट्स होते थे ना हमारे पास में। तो ये बताता था ना कि, कि x1 की वैल्यू आठ यूनिट प्रोड्यूस करना है, ये हमें कितना दो यूनिट प्रोड्यूस करना है, तो ये नंबर ऑफ यूनिट्स होता था ना। तो इससे आपसे सवाल यही पूछ रहा है इसके अंदर कि मुझे कितने यूनिट्स प्रोड्यूस करने चाहिए x1 और x2 के। तो यहां पर अगर मैं बात करता हूं कि इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो मेरे पास में x1 और x2 की बात करते हैं तो x2 का सॉल्यूशन क्या है सिक्स, तो इसका सिक्स यूनिट प्रोड्यूस करना चाहिए। x1 जिसमें है ही नहीं, इसमें जो चीज में है ही नहीं वो क्या हो गया मेरे पास में, वो मेरे पास में जीरो हो गया। ठीक है, क्लियर है? तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, this one, how many units of the two products. तो x1 मेरे पास में जीरो है और x आपके पास में टू मेरे पास में क्या सिक्स है। क्लियर है? प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, being the product according to this solution and the what is the total profit. तो टोटल प्रॉफिट के लिए क्या करते हैं, आपके पास में क्या आप इसके अपने ऑब्जेक्टिव बना सकते थे ना, आप कैसे बना सकते थे आप, थ्री आपके पास में क्या था, x one plus four x two, यही था आपके पास में। अब आपके पास में थ्री और एक्स वन आप कितने प्रोड्यूस कर रहे हो, जीरो और फोर इंटू एक्स टू, तो एक्स टू आप सिक्स यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हो, तो चौबीस रुपए का प्रॉफिट मैक्सिमम होगा ना। तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना क्या आपको सिखाया नहीं था मैंने, ऑब्जेक्टिव फंक्शन कैसे बनता है, तो वहीं से अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर दीजिए आप।
क्लियर है जी? Corresponding entry the C J minus Z J is minus, question क्या है? Machine A with the slack S1 in an hour week and has to be the shut down for the 2 hours next week, how much will the reduction in the profit? तो अब आपसे कह रहा है कि आपके 2 घंटे के लिए has to be shut down for the 2 hours, किसको? मशीन ए को, जिसका क्या है वो S1 को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका स्लैक क्या है? S1 है। तो स्लैक मशीन ए का स्लैक S1 है, स्लैक वेरिएबल क्या है? S1 मशीन ए का। तो यहां पर आप देखेंगे S1 स्लैक, ये, ये रहा आपका, ये मशीन ए को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये क्या है? ये 4 आवर को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर। तो अगर मैं यहाँ पर ये 4 को रिप्रेजेंट कर रहा है, 4 रुपीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर मैं इसको 2 घंटे के लिए बंद कर दूंगा तो 4 इंटू 2 क्या हो जाएगा हमारे पास में? 8। हाँ जी, corresponding entry in the CJ minus ZJ is the minus 4 to S1 indicates the loss of profit of the 4 rupees. ये बता रहा है कि 4 रुपए का होगा पर आवर, पर आवर की बात कर रहा है, पर आवर 4 रुपीज का loss. Machine A so that the loss of the 4 into 2 hour का मतलब हो गया 8 रुपीज का लॉस हो जाएगा। क्लियर है? Next, what is the maximum you would be the prepare to pay the another hour per week of capacity of each machine of A and machine B? Clear है जी? तो वही बात है कि मशीन ए और मशीन बी की कैपेसिटी, तो इसमें आपको अपना answer this one, slack machine A और मशीन बी है दिस वन, तो माइनस फोर एंड जीरो इसका आप आंसर मार्क करेंगे। एफ पार्ट, हम्म, क्या कहता है? A customer would like to have the unit one the X one. Customer चाहता है कि वो एक्स वन की एक एक्स्ट्रा यूनिट को प्रोड्यूस करे, ठीक है, और उसको कितने रुपए उसकी प्राइस को बढ़ाना चाहिए इससे कि उसके प्रॉफिट पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़े। तो सिंपल आपके पास में है कि आपके पास में एक्स वन का आप देख लेंगे कि आपके पास में C J minus Z J corresponding to X one is क्या है? माइनस वन। ये क्या इंडिकेट करेगा? इस loss of the 1 rupees. If additional unit of the X one is the produce, the profit to be, uh, constant, price must be increase by 1 rupees. तो ये 1 ही डायरेक्ट आपको अपना आंसर मार्क करना है। सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, इससे अलावा कुछ भी आपका नहीं पूछा जाएगा। मैंने मैक्सिमम क्वेश्चंस आपसे यहाँ पर ले लिए हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं है थ्योरी में। थ्योरी का एक आएगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप थ्योरी का अटेम्प्ट करोगे, लेकिन ए पार्ट बी पार्ट कर करके क्वेश्चन आएगा। तो ए पार्ट में अगर आपसे ग्राफिकल मेथड और simplex method जरूर आपसे पूछेगा, ठीक है। बी पार्ट में हो सकता है इक्वेशंस के डेरिवेशंस और आपसे थ्योरी सेक्शन आपका दे दे, तो इसलिए आपको हर चीज के लिए रेडी रहना है। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? अब जो आपका रह गया वो नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे इस चीज को कंटिन्यू। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अगली क्लास के लिए बच्चे भी वेट कर रहे हैं।